सो गाइज़ फाइनली वीवो की तरफ़ से V23 series का यहाँ पे ऑफिशियल इंडिया लॉन्च कंफर्म हो चुका है कि कब ये स्मार्टफ़ोन इंडिया में लॉन्च होंगे और कौन कौन से स्मार्टफ़ोन आएँगे, यहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, Vivo V23 series का यहाँ पे कस्टमर्स को काफ़ी वेट है क्योंकि काफ़ी अच्छे डिज़ाइन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा स्पेसिफिकेशन वाइज भी आप यहाँ पे सेटिस्फाई हो जाते हैं। हालाँकि ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन होते हैं तो थोड़े से एक्सपेंसिव आपको लगेंगे, लेकिन यहाँ पे Vivo V23 series आप सबके लिए आने वाली है हर साल की तरह। यानी कि V20 series काफ़ी अच्छी थी, V21 smartphone भी काफ़ी अच्छा था यहाँ पे, और अब V23 series में दो स्मार्टफोन आएँगे इंडियन मार्केट में, तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर इनके सबसे पहले लॉन्च की बात करें तो ज़्यादा वेट आपको नहीं करना पड़ेगा क्योंकि पाँच तारीख को ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो जाएँगे, यानी फाइव जनवरी को। इसके अलावा जो जो भी डिटेल्स इन स्मार्टफोन्स की आई है आपको इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो स्वागत आप सबका हमारे चैनल पर, जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोज़ मिलती रहें। तो दोस्तों जो वीवो की यहाँ पे S12 सीरीज़ आई थी वही रीब्रांड होके यहाँ पे आएँगे V23 series के अंदर, लेकिन उसमें थोड़े बहुत चेंज होने वाले हैं, खास तौर पे जो नॉन प्रो वेरिएंट है उसके अंदर। तो चलिए जानते हैं यहाँ पे स्पेसिफिकेशन वाइज इन स्मार्टफोन्स के बारे में, लेकिन उससे पहले डिज़ाइन के बारे में बात करनी बनती है। काफ़ी कमाल का डिज़ाइन यहाँ पे दिया गया है और ये भी कंफर्म आप मान सकते हैं यहाँ पे कि V23 Pro smartphone जो आएगा उसमें कलर चेंजिंग टेक्नोलॉजी वाला स्मार्टफोन भी आपको मिलेगा, यानी कि उसका जो बैक पैनल है वो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग अपने कलर को चेंज कर सकता है और ये काफ़ी कमाल का लग रहा है दोस्तों देखने में। आप स्क्रीन के ऊपर इसकी वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से कलर चेंज होगा। काफ़ी कमाल का डिज़ाइन लग रहा है। साथ में जो V23 smartphone होगा फ्लैट एज डिज़ाइन के साथ में आएगा और उसमें जो फ्रेम होगा वो भी मेटल का होगा इस बार, यानी कि यहाँ पे आपको आईफोन के टक्कर के लुक्स देखने को मिलेंगे इस स्मार्टफोन में, जो कि आपको यहाँ पे काफ़ी कम प्राइस के अंदर मिल जाएगा। हालाँकि दोस्तों फ्रंट से देखने में ये स्मार्टफोन आपको थोड़े से आउटडेटेड लग सकते हैं क्योंकि इसमें नोच दी गई है और ये ज़रूरी है क्योंकि ये काफ़ी बड़े सेंसर का यूज़ करते हैं यहाँ पे फ्रंट कैमरा के लिए और साथ में ड्यूअल कैमराज हैं, तो पंच होल वाला डिज़ाइन यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि सेल्फी कैमरा की टेक्नोलॉजी काफ़ी एडवांस ये यूज़ करते हैं as compare to other smartphone, जिनमें यहाँ पे 16 मेगापिक्सल के आसपास के कैमराज आपको मिलते हैं। अब अगर बात करें इन स्मार्टफोन्स की स्पेसिफिकेशन के बारे में तो दोनों ही स्मार्टफोन में यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज़ की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। हालाँकि यहाँ पे जो नॉन प्रो वेरिएंट है वहाँ पे फ्लैट डिस्प्ले आएगी और जो प्रो वेरिएंट है उसमें कर्व डिस्प्ले का यूज़ किया जाएगा। यहाँ पे दोनों ही स्मार्टफोन में दोस्तों आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है और साथ में यहाँ पे ड्यूअल कैमराज आपको मिलेंगे फ्रंट में, तो इसके लिए नोच का यूज़ किया गया है। अगर स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो S12 सीरीज़ में जो स्पेसिफिकेशन थी मैक्सिमम वही रहेंगी, थोड़े बहुत चेंजेस यहाँ पे किए जाएँगे, खास तौर पे जो नॉन प्रो वेरिएंट है उसमें। यानी कि आपको वहाँ पे S12 स्मार्टफोन में 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, लेकिन जो V23 स्मार्टफोन होगा इसमें 64 मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमराज होंगे। जो प्रो वेरिएंट है उसमें 108 मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमराज आपको देखने को मिलेंगे। बाकी के दो कैमराज वही हैं दोस्तों, 8 megapixel ultra wide angle lens और थर्ड यूजलेस 2 मेगापिक्सल का कैमरा। लेकिन जो मेन सेंसर है उससे यहाँ पे काफ़ी एक्सपेक्टेशन है, हर साल की तरह काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको देखने को मिल सकती है।
अगर सेल्फी कैमराज की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको ड्यूअल कैमराज का सपोर्ट मिलेगा, जो प्रो वेरिएंट है 50 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल के फ्रंट कैमरा के साथ में आने वाला है। वहीं पे जो non pro V23 smartphone होगा, वहाँ पे आपको 44 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलेगा सेल्फी के लिए। यानी कि अगर आपको सेल्फी के लिए स्मार्टफोन लेने हैं, अगर आप सोशल मीडिया के लिए ज़्यादा फोटोज़ लेते हैं तो ये स्मार्टफोन आपके लिए काफ़ी कमाल के ऑप्शन हो सकते हैं इतने बड़े सेंसर के साथ में। नेक्स्ट अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो मैक्सिमम चांसेस यही हैं कि डायमेंसिटी 1200 के साथ में आएगा प्रो वेरिएंट और जो नॉन प्रो वेरिएंट है उसमें डायमेंसिटी 1100 चिपसेट का यूज़ किया जाएगा। बाकी देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पे चेंज किया जाएगा या फिर डायमेंसिटी 1100 ही आएगा, ये देखना इंटरेस्टिंग होगा। लेकिन दोनों स्मार्टफोन में ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाएगी। साथ में यहाँ पे एट जी बी रैम आएगा, टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक के स्टोरेज के ऑप्शन आपको मिलेंगे। बैटरी वाइज अगर बात करें तो यहाँ पे इन स्मार्टफोन्स को काफ़ी स्लिम बनाया जाता है, तो यहाँ पे बैटरी थोड़ी सी छोटी होती है, लेकिन स्टिल आप यहाँ पे सेटिस्फाई हो जाएंगे। और साथ में यहाँ पे आपको मिलेगी 44 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दोनों ही स्मार्टफोन्स में। अगर इनकी मेन हाईलाइट्स की बात करते हैं तो सबसे पहले है दोस्तों इन स्मार्टफोन्स का डिज़ाइन, जो कि सबसे अलग होने वाला है। यहाँ पे काफ़ी कमाल का डिज़ाइन दिया गया है दोनों ही स्मार्टफोन में। और सेकंड नंबर पे यहाँ पे आपको सेल्फी कैमरा के काफ़ी कमाल के फीचर्स देखने को मिलेंगे। अगर प्राइसिंग की हम बात करते हैं तो यहाँ पे Vivo V23 smartphone में कुछ चेंजेस हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा कम रख सकते हैं स्मार्टफोन के प्राइस को, यानी थर्टी थाउजेंड के आसपास। वहीं पे प्रो वेरिएंट आपको यहाँ पे चालीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलेगा। आप हमें बताइए दोस्तों, आप क्या सोचते हैं Vivo V23 series के बारे में और आपको ये स्मार्टफोन कैसे लगे, क्या आप इनका वेट कर रहे हैं, कमेंट जरूर कीजिएगा। इसके अलावा वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.